हेलो दोस्तों, S K Electronics work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी, आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आप अच्छे रहोगे। दोस्तों नॉन इन्वर्टर की पीसीबी है। नॉन इन्वर्टर का मतलब इन्वर्टर का कंप्रेसर नहीं है, सिंपल सिस्टम होता है इसमें। जैसे यहाँ पे इन्वर्टर एसी की इस तरह की होते हैं दोस्तों, उसमें आउटडोर में पीसीबी लगी होती है, लेकिन इसके अंदर जो पीसीबी है वो नॉर्मल है।
तो ये जो कंपनी है दोस्तों डेवलेंस की है दोस्तों, ये वोल्टास में भी और एलजी में भी काफ़ी सारी ये जो एरर आता है ये सेम इसी वजह से आता है, जो मैं अभी दिखाऊंगा।
तो मैकेनिक इसको पीसीबी को लेके आया मेरे लिए, तो दोस्तों कस्टमर ही है, तो वो मेरे पास पीसीबी लेकर आया, बोला कि सर इसमें F eight की प्रॉब्लम है, सर इसको रिपेयर कर दो, क्योंकि उसने छोटा मोटा देख लिया होगा तार वार वगैरह, वो सब चीज़ ठीक है, क्योंकि इतना तो काम वे कर लेते हैं। अब दोस्तों F eight error आया, किस वजह से आया, क्यों आया, कैसे चेक करेंगे, क्या चीज़ चेक करेंगे, वो मैं आपको कंप्लीट आपको बताता हूँ। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक बने रहें, क्योंकि बिल्कुल फ्री में यार कुछ आपको सीखने को मिल रहा है, क्योंकि इन चीज़ों के दोस्तों कहीं कहीं हज़ार रुपये लेते हैं इंस्टीट्यूट में सिखाने के लिए, और हम बिल्कुल फ्री सिखा रहे हैं। तो दोस्तों बने रहें वीडियो को। देखिए सबसे पहले हमें दोस्तों इसमें सप्लाई देनी होती है। सप्लाई के लिए एक पे रिले पे देनी होती है, एक इसमें न्यूट्रल पे देनी होती है। देखिए यहाँ लिखा है ए सी एन यानी कि न्यूट्रल। अगर इन दोनों पे से कुछ कोई से पे एक पे ज़रूर चलेगी, क्योंकि इसका कंफर्म पता लगाने के लिए जो फ्यूज़ से लाइन जाती है वही होती है। तो दोस्तों एक कंप्रेसर की होती है, एक इसमें दोस्तों आपकी मेन लाइन की होती है। इससे कोई दिक्कत नहीं है कि आप सी एक बार कंप्रेसर पे लगा दोगे, एक बार न्यूट्रल पे लगा दोगे, इससे फूक जाएगा, कुछ ऐसा नहीं है। बस इतना होगा नहीं चलेगा। बस एक न्यूट्रल पे लगाइए, एक आप इस पे लगा के देख लीजिए जो सी पे चल रहा हो, ठीक है। मैं अभी आपको कैमरा सेट करके दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों मैंने कैमरे को सेट कर दिया है, अब मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये इसका एक ट्रांसफार्मर है जो कि यहाँ पे बारह जीरो बारह और बारह जीरो बारह मतलब दो लूप है वहाँ पे उसमें। अभी मैं यहाँ पे बैठ के आराम से आपको दिखाता हूँ। देखिए ये मेन लाइन है, मेन लाइन मैंने सीरीज बोर्ड में लगाई, एक न्यूट्रल पे लगा दिया। देखिए लाइन को ये मैंने न्यूट्रल पे लगा दिया, और एक अपना ये देखिए इसमें आप देख सकते हो F eight error code आ गया है। ऑन होते ही, पीसीबी ऑन होते ही F eight error code आ चुका है। देखिए देखिए दोबारा से बंद करता हूँ, ये देखिए F eight. और यहाँ पे दोस्तों बटन भी कुछ काम नहीं करेगा ना, इसमें कोई भी रिमोट काम करेगा जब तक ये एरर कोड नहीं हटेगा। तो दोस्तों F eight error code L G की जो इंडोर पीसीबी होती है उसमें ये कोड आता है दोस्तों हमारा जो सेंसर की वजह से। ये सेंसर जबकि दोस्तों देखिए कहीं से टूट भी नहीं रहे हैं, कट नहीं रहे हैं, देखिए बिल्कुल भी नहीं, कुछ भी नहीं हो रहा, मतलब सब कुछ फिट दिख रहा है। और देखिए ये ओरिजिनल सेंसर है अभी तक इसके, येलो वाला देख सकते हो दोस्तों, जो हमारा रूम सेंसर होता है वो है, और जो हमारा जो कूलिंग कॉइल पे सेंसर लगा होता है ये हमारा दोस्तों ब्लैक इसमें रेड प्रोब में है। तो दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ अभी स्टेप बाय स्टेप कौन कौन से। देखिए F seven दोस्तों जो एरर आता है आपका रूम सेंसर से आता है, F eight आता है दोस्तों अपना ये जो कूलिंग कॉइल पे जो सेंसर लगा होता है ये इस तरह का, इस तरह का इससे आता है। मैं अभी आपको दिखा देता हूँ लाइव। देखिए मैं यहाँ पे फिलहाल रूम सेंसर को निकाल देता हूँ। देखिए F seven, तो इससे ऊपर ही दोस्तों F eight, देखिए इसका हटाते ही F seven आ गया यहाँ पे। देखिए इसे लगाते ही F seven चला गया, इसे हटा रहा हूँ तो दोस्तों देखिए F eight error यूँ का तो नहीं रुका हुआ है, जबकि ये दोस्तों एफ एरर चेंज हो जाना चाहिए था अगर इसका नहीं होता। तो दोस्तों ये अगर हमारे दोस्तों इस तरह से हम सेंसर हटा रहे हैं तो तुरंत ही एरर चेंज हो जाता। अगर डबल एरर आ रहे हैं तो सबसे पहले वो एरर हटाते हैं, आता इसमें जो एरर दोस्तों इसमें से हमने अब हटाया, मतलब अब इसमें से इंडोर मोटर नहीं लगी हुई है उसका एरर अलग है। तो फिलहाल दोस्तों देखिए हमने ये वाला हटाया सेंसर, इससे कोई भी एरर नहीं आया। जैसे देखिए हम इस सेंसर को हटाते हैं यहाँ से, देखिए इस सेंसर हटाते हैं तो इससे कोई एरर आता। अब जैसे यहाँ पे इसका हटा रखा है तो दोस्तों देखिए मैं इसे वापसी लगा रहा हूँ तो ये एरर आ जा रहा है। तो दोस्तों ये हमारा कूलिंग कॉइल का जो सेंसर है ये ख़राब हो चुका है, इसकी वजह से ये समस्या बन गई है, ठीक है। तो इस सेंसर को हम चेंज करेंगे। इस सेंसर को देखिए मैं दूसरी पीसीबी में से निकाल देता हूँ, काफ़ी सारी पीसीबी रखी हुई है मेरे पास। इस तरह की पीसीबी है, इसमें कनेक्टर दूसरा लगा है, कोई दिक्कत नहीं है। मैं फ़िलहाल अभी टेस्टिंग के लिए इसे यहाँ से खोल लेता हूँ। कनेक्टर को बहुत ईजी तरीके से निकालता हूँ मैं यहाँ से इसे। ये मैंने कनेक्टर की पिन निकाल ली है। दोस्तों ये चीज़ हम आपको सिखा रहे हैं, किसी पर्पज़ से सिखा रहे हूँ, क्योंकि भाई जो हमारे साथ जो काम कर रहे हैं, मैं सेट को ऑफ कर लेता हूँ पहले यहाँ पे, या देखिए सेट को लगे लगे ही आपको चेक करा देता हूँ। ये देखिए इसकी पिन भी शॉर्ट हो जाएगी किसी वजह से, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप बेफिक्र रहिए। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों सेंसर लगा दिया है, तुरंत ही वहाँ से एरर चला गया है, ठीक है ना। अब यहाँ पे सेट को ऑन कर लेते हैं। इसकी यहाँ पे माइक्रो स्विच लगा हुआ है एक छोटा सा, और इसे यहाँ पे ऑन कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों चौबीस डिग्री, और यहाँ पे ये कूलिंग वाला भी सिस्टम आ चुका है। देखिए दोस्तों हमारी पीसीबी यहाँ पे ओके हो चुकी है दोस्तों, ये हमारा एरर हट चुका है। तो दोस्तों ये एरर छोटा सा हमारा दोस्तों इस सेंसर ख़राब हो जाने की वजह से आ रहा था। अगर आपके पीसीबी में कोई भी एरर आता है तो सबसे पहले आपको सेंसर चेंज करके देखना है, उनके कनेक्टर को निकाल के देखना है। अगर आपकी पीसीबी का कोई एरर आता है बाद में तो दोस्तों वो आपकी मोटर वगैरह का, देखिए इसमें आप फिलहाल F six आ गया है। ये दोस्तों हमारी इंडोर मोटर का एरर है, इसमें जो इसके अंदर मोटर लगी होती है उसका एरर है ये, ठीक है ना। F six थोड़ी देर बाद आया, थोड़ी देर बाद यानी कि इसने सेंस कर लिया इसकी मोटर पे फीडबैक नहीं मिल रही, मोटर इसमें कनेक्ट नहीं है, तो दोस्तों F six का एरर आ गया है। F six motor का, F seven दोस्तों आपका जो रूम टेम्परेचर है उसका जो सेंसर लगा है, F eight दोस्तों अपना ये जो हमारा कूलिंग ऑयल का सेंसर है इसका फॉल्ट है। तो दोस्तों आपको एसी से पीसीबी से रिलेटेड कुछ भी प्रॉब्लम हो तो हमें कमेंट में बता देना, हम उस पर वीडियो बना देंगे। हमने काफ़ी सारी वीडियो बना भी रखी है, हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हो। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। आपका दिन शुभ हो, आप सभी अच्छे रहें, खुश रहें।